Next9news bhojpuriya के सब्सक्राइब करी और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई।
नमस्कार, प्रणाम, स्वागत बाटे रउआ सबके हमारे प्रोग्राम अ, सितारों का आईना में। आज हम ले आइल बानी पवन सिंह के लोकप्रियता के कहानी। पवन सिंह हाले में आपन आ खेसारी से बढ़ल दोस्ती के लेके अ, खासा चर्चा में बनल बाड़े। सब कोई का एगो तस्वीर देखला के बाद इतना हैरानी भइल कि का कहे के। मीडिया में ये दोनों दोस्त लोग के कहानी पिछला दू दिन से चर्चा में बनल बाटे, काहे कि दो साल से आपस में रंजिश के अंजाम अंत में दोस्तीये भइल। जैसे हर भोजपुरी सिने प्रेमी गदगद बा लोग, दोनों स्टार लोग के फैंस खुश बा लोग कि इतना साल बाद दोनों लोग के दोस्ती भइल बा। देखी।
भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री का स्तर इन दिनों काफी बढ़ चुका है। यहाँ की फिल्में और यहाँ के सुपरस्टार्स का हर कोई कायल है और यहाँ के सुपरस्टार्स को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है। इस मामले में इनकी फ़ैन फॉलोइंग भी काफ़ी बड़ी है। ऐसे में इंडस्ट्री में दो सुपरस्टार्स ऐसे हैं जिनका डंका मौजूदा समय में सबसे ज़्यादा बजता है। एक है भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बड़े सुपरस्टार पवन सिंह और दूसरे हैं सबसे चहेते सुपरस्टार khesarilal यादव। अक्सर ये दोनों ही सुपरस्टार्स सुर्खियों में बने ही रहते हैं, कभी अपने फिल्मों को लेकर तो कभी अपनी गायकी को लेकर। लेकिन ये दोनों ही सुपरस्टार्स इंडस्ट्री में एक अहम मुकाम रखते हैं और लोग इन दोनों ही स्टार्स को सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं। कई बार इन दोनों स्टार्स के बीच दूरियों की खबरें भी आती रहती हैं, लेकिन अब इन खबरों पर लगाम लग चुकी है। दरअसल बीते दिनों सुपरस्टार पवन सिंह ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक तस्वीर पोस्ट की है जिसने पूरी भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री को हिलाकर रख दिया। दरअसल सुपरस्टार पवन सिंह ने सुपरस्टार khesarilal यादव के साथ एक तस्वीर साझा की जिसमें ये दोनों एक दूसरे को किस करते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल सुपरस्टार पवन सिंह और खेसारी के बीच दूरियों की खबरें तो आ रही थीं, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि सब कुछ ठीक होता दिखाई दे रहा है और सुपरस्टार पवन सिंह और khesarilal यादव एक बार फिर से गहरे दोस्त बन गए हैं। दरअसल ये इकट्ठा हुए थे एक स्टेज शो के दौरान और स्टेज शो के बाद पवन और खेसारी ने जमकर मस्ती भी की।
त आज हम पवन के टारगेट करेम आ, उनका के समस्त बिहारवासी, समस्त कई लोग समेत उनकर के प्यार करेला, एमे कोनो शक के बात नहीं के। यही से उनकर हर गाना, हर प्रोग्राम पर, हर फोटो पर बहुत लोग अच्छा अच्छा कमेंट करेले, अच्छा अच्छा बात लिखेले। त डाल लिहल जाओ ओ लोग का कमेंट पर जे पवन के खासा चाहे वाला लोग बाड़े, जिनका के अ, जे पवन खातिर एगो ऐसन ऐसन मरे मिटे खातिर तैयार बा लोग उन ओ लोग के जुड़ल अ, कमेंट दिखावल बहुत ज़रूरी बाटे। यही से डाली एगो नज़र।
तो चलिए अब वक्त हो गया है आप सबने जो मैसेजेस भेजे हैं, जो कमेंट्स किए हैं अपने पसंदीदा सितारे को लेकर, वो सब आपको बताने का। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज हम आपको बताने वाले हैं पवन सिंह के बारे में। पवन आज की तारीख में किसी पहचान का मोहताज नहीं है, बावजूद इसके उनके आलोचक जो हैं किस तरह से उन्हें लेकर भद्दी गालियां देते हैं, उन्हें लेकर भद्दी बातें करते हैं, वो अब हम आपको दिखाने वाले हैं, जो आपको काफ़ी ज़्यादा हैरान कर जाएंगी। सबसे पहला कमेंट है बाबा बजनिया यादव बाबा, जो कहते हैं पवन राजा बेकार मूवी है, स्टोरी बिल्कुल बेकार है। लगता है बाबा बजनिया को पवन की जो फिल्म थी पवन राजा वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। अगला है दीपक यादव, जिन्होंने दी है पवन सिंह को सरासर गाली। कृष्णा सिंह हैं, उन्होंने भी पवन को गाली ही दी है। सेजल श्रीवास्तव कहती हैं महाघटिया song and dance and actors, यानी कि उन्हें पवन की जितनी वीडियोस होती हैं, जितने भी स्टेज शोज होते हैं, जितने भी फिल्मों में उनके गाने होते हैं, ना तो उन्हें गाने पसंद आते हैं, ना पवन के मूव्स और ना ही खुद पवन सिंह। तो सेजल आप तो खैर पवन की विरोधी लग रही हैं पूर्ण तरीके से। राकेश किंग ने दी है पवन को ऐसी गाली जिन्हें मैं बता भी नहीं सकती, क्योंकि ये गाली अगर मैं दूंगी तो शायद मैं खुद शर्मिंदा हो जाऊंगी, लेकिन आप इसे पढ़िए ज़रूर। संतोष यादव भी पवन को गाली ही दे रहे हैं। वेल, ये सब गालियां पढ़कर मन ज़रा मायूस सा हो जाता है, क्योंकि मन में ख्याल ये आता है कि अगर आपको कोई सितारा, कोई सुपरस्टार पसंद नहीं है तो आप उसकी फिल्में ना देखें, उसके गाने ना सुनें, लेकिन इस तरह से उन्हें गालियां ना दें, क्योंकि आप गाली कलाकार को नहीं दे रहे बल्कि आप कला को दे रहे हैं। ये थे वो सारे लोग जिन्हें पवन एक आंख भी बर्दाश्त नहीं होते, ऐसा ही लग रहा है।
त अच्छाई का साथे साथे आपन कमजोरी आ आलोचक लोग के बात भी देखल बहुत जरूरी होला। आलोचक लोग का टिप्पणी से जिंदगी में औरो सुधार होखेला। एही से अब नज़र डाल लीही ओ लोग पर जे पवन सिंह के आलोचक अ, बाड़े लोग। एही से हम ले आइल बानी कुछ ऐसन कमेंट जे उनका विरोध में उनका के जे लोग पसंद ना करे उ लोग कमेंट करेला। देखी।
भाई अब हमने आपको ये तो बता दिया कौन से ऐसे लोग हैं जो पवन को बिल्कुल पसंद नहीं करते, लेकिन अब इन्हीं सब के बीच कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी सुबह भी पवन से होती है, जिनकी शाम भी पवन से होती है, जो देते हैं पवन के हर रूप को अपना बेशुमार प्यार। और इन्हीं में से एक हैं प्रीतेश कुमार। प्रीतेश कुमार प्रीतेश कुमार कहते हैं शेर तो शेर होला, पवन भैया तो शेर हैं, यानी कि ये तो पवन को साक्षात शेर मानते हैं। बिल्कुल प्रीतेश, हमें भी पवन के अंदर वो शेर वाली क्वालिटी ही नजर आती है। एस एस शुभम वर्मा, भोजपुरिया शेर पवन सिंह, जिया हो शेर, यानी कि ये देखिए जो एस एस शुभम है ये कितना अपना बेशुमार प्यार लुटा रहे हैं पवन पर। सौरभ सिन्हा कहते हैं पवन भैया सुपरस्टार, लव यू भैया, आपके जैसा कोई नहीं भोजपुरी में। I am eagerly waiting for your movie Saiya superstar. वाकई जहां कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें पवन की फिल्में बिल्कुल पसंद नहीं आती, उन्हीं सब के बीच कई लोग ऐसे भी हैं जो पवन की फिल्मों का ना सिर्फ इंतजार करते हैं बल्कि उनकी फिल्मों को अपना प्यार भी देते हैं। रविंद्र पाल कहते हैं भोजपुरी किंग पवन सतर पवन सिंह ओनली वन, मतलब ये जो है पवन को अपना भोजपुरी सिनेमा का किंग मानते हैं। बिल्कुल पवन सिंह जो हैं वो भोजपुरी सिनेमा का किंग हैं और भोजपुरी सिनेमा के अनमोल नगीने भी हैं। अशरफ अली कहते हैं पवन सबसे बेस्ट हैं और उनकी जैसी आवाज़ किसी और की नहीं है। बिल्कुल प- अशरफ, बिल्कुल ठीक कहा आपने, पवन की आवाज़ में जो जादू है वो हर किसी की आवाज़ में ना तो दिखाई पड़ता है ना ही सुनने में आता है। राणा राजपूत कहते हैं Pawan Singh is real king of Bhojpuri industry. क्या बात है पवन, आपको तो सभी भोजपुरी इंडस्ट्री का किंग मानते हैं। और एक और बात, ये सारे मैसेजेस पढ़ने के बाद इतना तो समझ में आ गया है कि पवन को जो लोग पसंद नहीं करते वो उन्हें भले ही कितनी भी गालियां क्यों ना देते रहें, लेकिन जब तक इतना प्यार देने वाले उनके फैंस मौजूद हैं तब तक इन गालियों की ना तो इस प्यार के आगे कोई वैल्यू है, ना ही ये गालियां उस प्यार के आगे दूर दूर तक भी नजर आती हैं।
वैसे ऐसन कमेंट से कोई बुरा माने वाला बात नहीं खे, सब कोई के मन एक लेखा ना होला। आ जहवा हजार लोग तारीफ करे वाला होखी त दू लोग विरोध करे वाला भी जरूर होखे के चाही, तभी आगे बढ़े के रास्ता मिलेला आ, तभी आगे बढ़े के उत्साह बढ़ेला। तो चले के समय हो चुकल बा, अगला बार फिर हम ले आइल बा- ले आइम केहू और स्टार के टारगेट करके, लेकिन ओकरा खातिर रउआ सबके हमारे साथ देवे के पड़ी आ, जे भी केहू स्टार के लेके रउआ सबके मन में जे भी भाव बाटे अच्छा बुरा रउआ सब मैसेज करके बता सकीले। अगला एपिसोड में हम ले आइम केहू और अ, स्टार के कमेंट्री बॉक्स लेकिन तब तक खातिर दी ही इजाज़त प्रणाम।